नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आपका स्वागत है। आज की तारीख है 29 अप्रैल 2021 और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं द हिंदू अखबार में आए हुए कुछ प्रमुख एडिटोरियल्स की, जिसके तहत हम मुख्य परीक्षा से संबंधित कुछ अभ्यास प्रश्नों की भी चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम उन विषयों को देख लेते हैं जिसकी आज के सत्र में हम चर्चा करेंगे। आज के इस सत्र में सबसे पहले हम एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस के बढ़ते खतरे से संबंधित एक महत्वपूर्ण एडिटोरियल की चर्चा करेंगे और फिर उसके बाद हम कोविड 19 महामारी के मद्देनज़र सार्वजनिक कल्याण योजनाओं की यूनिवर्सैलिटी, सार्वत्रिकता से संबंधित एक और अन्य एडिटोरियल देखेंगे। फिर उसके बाद हम स्वास्थ्य मंत्रालय की कोरोना गाइडलाइंस में सुधार से संबंधित एक और एडिटोरियल की चर्चा करेंगे और फिर हम निर्वाचन आयोग की नवीन गाइडलाइंस की भी चर्चा करेंगे। उसके बाद हम मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों की आपके साथ चर्चा करेंगे, जिसकी उत्तर संरचना भी हम आपको प्रदान करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जिस एडिटोरियल की चर्चा करने जा रहे हैं वह है आज पेज नंबर सात पर दिया गया है और इसका संबंध सामान्य अध्ययन के तीसरे प्रश्न पत्र विज्ञान और प्रौद्योगिकी और साथ ही साथ सामान्य अध्ययन के दूसरे प्रश्न पत्र स्वास्थ्य क्षेत्र से भी है। मुख्य रूप से यह संदर्भित है एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस के बढ़ते खतरे से। उल्लेखनीय है कि जनवरी 2020 से ही पूरे वैश्विक स्तर पर हम कोविड 19 वायरस के बढ़ते प्रभाव को देख रहे हैं और पूरी दुनिया में इसके चलते 30 लाख से भी ज़्यादा मृत्यु दुखद रूप से देखी गई हैं। हालांकि हमें यह भी समझना होगा कि कोविड 19 वायरस के खतरे के साथ ही हम वर्तमान में अन्य स्वास्थ्य खतरों का भी सामना कर रहे हैं, जिसमें AMR यानी एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस काफी महत्वपूर्ण है और WHO आदि का ये आकलन है कि इस स्वास्थ्य खतरे से हर साल लगभग सात लाख से अधिक मृत्यु देखी जाती है और 2050 तक यह अनुमानित किया गया है कि इस खतरे से एक करोड़ वार्षिक मृत्यु हो सकती हैं, जिसके चलते 100 ट्रिलियन डॉलर से अधिक का नुकसान देखने को मिलेगा। तो इसके तहत हम सबसे पहले यह समझ लेते हैं कि यह AMR होता क्या है। इसे आप इस चित्र से भी समझ सकते हैं। सबसे पहले तो हमें इस बात को समझने की आवश्यकता है कि मनुष्य में जो विविध प्रकार की बीमारियां होती हैं वह भांति-भांति के बैक्टीरिया, वायरस अथवा कवक या परजीवी आदि से होती हैं। इसके तहत जब भी व्यक्ति को किसी प्रकार के बैक्टीरिया से किसी प्रकार की बीमारी होती है, जैसे कि टीबी आदि की बीमारी, तो इसको समाप्त किए जाने के संदर्भ में विविध प्रकार की बैक्टीरिया रोधी दवाएं व्यक्ति को दी जाती हैं, जिसे एंटीबायोटिक दवाएं कहा जाता है। इस प्रकार की जो एंटीबायोटिक दवाएं होती हैं वह मानव शरीर में जो उपस्थित हानिकारक बैक्टीरिया आदि होते हैं उनको समाप्त कर देती हैं। और कई बार यह देखा जाता है कि जब व्यक्ति आदि के द्वारा एंटीबायोटिक दवाएं आदि ली जाती हैं तो इस प्रकार की एंटीबायोटिक दवाएं न केवल हानिकारक बैक्टीरिया का नाश करती हैं, अपितु साथ ही साथ वह मानव शरीर में उपलब्ध कुछ प्रकार के उपयोगी बैक्टीरिया का भी नाश कर देती हैं। और इसका परिणाम यह होता है कि मानव शरीर में अनेक बार केवल वैसे ही बैक्टीरिया रह जाते हैं जो एंटीबायोटिक दवाओं आदि के प्रति प्रतिरोधी होते हैं। यदि समय के साथ इस प्रकार के एंटीबायोटिक रोधी बैक्टीरिया आदि का इलाज नहीं किया जाए तो वह समय के साथ बढ़ सकते हैं और इस प्रकार के एंटीबायोटिक प्रतिरोधी बैक्टीरिया आगे बढ़ते हुए अपना गुणन करते हुए एक ऐसी स्थिति में भी आ सकते हैं कि वह अपने एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस यानी एंटीबायोटिक प्रतिरोध की इस गुण को दूसरे प्रकार के बैक्टीरियाज को भी दे सकते हैं और इस प्रकार से जो यह एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जैसी प्रक्रियाएं हैं वह बढ़ जाती हैं। इसी प्रकार की प्रतिक्रिया जब दूसरे प्रकार के जीवाणुओं, कीटाणुओं में देखी जाए तो यह व्यापक स्तर पर एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस के रूप में सामने आ सकता है। और इस रूप में अनेक विशेषज्ञों का कहना है कि आधुनिक मेडिसिन विज्ञान के अस्तित्व के लिए यह सबसे बड़ा खतरा है, क्योंकि पिछले 100 से 150 सालों में जो हमने मेडिसिन के क्षेत्र में जितनी भी उपलब्धियां हासिल की हैं, जितनी भी हमने नई दवाओं का विकास किया है, यदि ऐसे सुपर बग्स का विकास हो जाए जो इन सभी प्रकार की दवाओं के प्रति प्रतिरोधी हों, जिन पर इन सभी प्रकार के दवाओं का कोई भी असर ना पड़े, तो यह ना केवल पूरी दुनिया के प्रति एक खतरे के रूप में विद्यमान हो जाएगा और विशेष रूप से यह निम्न और मध्यम आय वर्गीय देशों के लिए काफ़ी चुनौतियां खड़ी कर सकता है। अब यहाँ पे ये प्रश्न उठ जाता है कि यह एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस किन कारकों के चलते होता है। तो यह एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस विविध कारकों के चलते होता है, जिसमें मुख्य रूप से जो दवाएं होती हैं उनका जब अनुचित अथवा अति प्रयोग किया जाए या फिर कृषि, पशुपालन, पोल्ट्री आदि क्षेत्रों में इसका अति प्रयोग किया जाए, अनुचित प्रयोग किया जाए, तो इससे एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस विकसित हो सकता है। साथ ही साथ जब हम जंतुओं में बीमारियों आदि को दूर करने के लिए एंटीबॉडी दवाओं का प्रयोग करते हैं तो धीरे-धीरे उन जंतुओं में उपस्थित बैक्टीरिया भी उसके प्रति प्रतिरोधी हो सकते हैं। हाल के समय में यह भी देखा गया है कि विविध प्रकार की दवा निर्माता कंपनियां, फार्मास्यूटिकल कंपनियां आदि जब अपनी फैक्ट्री आदि से कचरे आदि को छोड़ती हैं तो वह उस प्रकार के कचरे को उपचारित नहीं करती और इस प्रकार के अनुपचारित कचरे में भी बड़ी मात्रा में एक्टिव दवाओं की स्थिति देखी जाती है, जो जब किसी प्रकार के जल निकाय आदि में जाते हैं, किसी प्रकार के अन्य प्रकार के क्षेत्र में जाते हैं, तो उससे धीरे-धीरे उसमें सांस लेने वाले, उसमें जीवित रहने वाले बैक्टीरिया उनके प्रति प्रतिरोधी होने लगते हैं और इस तरीके से एंटी माइक्रोबियल प्रतिरोध बढ़ते देखा जा सकता है। इसको आप इस चित्र के माध्यम से भी समझ सकते हैं, जिसमें एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस को समझाया गया है। मुख्य रूप से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस तब देखा जाता है जब कोई बैक्टीरिया अपने आप को इस प्रकार से परिवर्तित कर ले कि वह एंटीबायोटिक दवाओं के प्रति खुद को प्रतिरोधी बना ले और इस प्रकार से जो एंटीबायोटिक दवाएं किसी प्रकार के बैक्टीरिया के प्रति दी जाती रही हैं उसका प्रभाव ही ना देखा जाए। मुख्य रूप से यह तब देखा जाता है जब एंटीबायोटिक दवाओं आदि को अत्यधिक मात्रा में जंतुओं को दिया जाता है, जिससे जंतुओं में आगे चलकर उसके प्रतिरोध में बैक्टीरिया का विकास होता है। और जब हम इन्हीं प्रकार के जंतुओं से बने हुए भोजन का सेवन करते हैं तो इससे व्यक्तियों में भी उस प्रकार के प्रतिरोधी बैक्टीरिया का सृजन देखा जा सकता है, जो आगे चलकर ड्रग रेजिस्टेंस यानी दवाओं के प्रतिरोध को बढ़ा सकता है, जो आगे विविध प्रकार के समुदायों में भी फैल सकता है। इसी प्रकार से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस की जो घटना है वह तब भी देखी जाती है जब बिना आवश्यकता के किसी मरीज को इसके संदर्भ में डॉक्टर या फिर मेडिकल स्टोर से दवाएं मिलती हैं और वह उनका अत्यधिक अथवा अनुचित सेवन करता है, जो आगे चलकर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस या एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस को बढ़ा देता है। इसके अलावा जीवाणुओं में स्वयं भी समय-समय पर उत्परिवर्तन देखा जाता है, जिससे एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस और बढ़ता जाता है। इसके संदर्भ में हमें यह भी समझना होगा कि किस प्रकार से हाल के दशकों में नई एंटीमाइक्रोबियल ड्रग्स आदि बनाई जा रही हैं, उनके संदर्भ में पिछले दो से तीन दशकों में नवीन रिसर्च नहीं की गई है। बड़ी जो मल्टीनेशनल कंपनियां हैं वह इसके तहत अपनी रिसर्च को बढ़ावा नहीं दे रही हैं और इसके संदर्भ में एक गैर लाभकारी संगठन पीयू ट्रस्ट की रिपोर्ट ये बताती है कि किस प्रकार से पंचानवे प्रतिशत नवीन एंटीबायोटिक्स का विकास वर्तमान में छोटी कंपनियों द्वारा ही किया जा रहा है और बड़ी कंपनियों द्वारा इसमें कोई भी रुचि नहीं दिखाई जा रही है, जो आगे समस्याओं को बढ़ा सकता है। यही कारण है कि हमें इसके संदर्भ में अनेक प्रयासों को करना होगा। जैसे कि सबसे पहले तो हमें विविध क्षेत्रों में इसके दुरुपयोग को रोके जाने के संदर्भ में प्रयास किए जाने की जरूरत है। जैसे कि कृषि क्षेत्र में इसके दुरुपयोग को रोकना होगा, पशुपालन क्षेत्र में, पोल्ट्री क्षेत्र में इसके दुरुपयोग को रोकना होगा और साथ ही साथ जो विविध प्रकार की दवा कंपनियों द्वारा इसको बिना उपचारित किए पर्यावरण में छोड़ दिया जाता है तो उसके संदर्भ में भी नियमों को बनाने पर बल देना होगा। साथ ही साथ इसके संदर्भ में हमें सरकारी प्रयासों को भी बढ़ावा देना होगा ताकि नई एंटीबायोटिक या एंटीमाइक्रोबियल दवाओं का निर्माण किया जा सके और यदि इसके संदर्भ में सरकारी गारंटी प्रदान की जाती है तो निश्चित रूप से ही नई दवाओं के रिसर्च को बढ़ावा दिया जा सकता है। हाल ही में यूके सरकार द्वारा इस प्रकार के प्रयास किए जा रहे हैं जो काफ़ी सराहनीय हैं। हमें भारत और वैश्विक दोनों ही स्तरों पर एंटीबायोटिक दवाओं के दुरुपयोग से संबंधित जागरूकता को भी बढ़ाना होगा। विशेष रूप से भारत जैसे देशों में जो सीधे दवा की दुकान या फिर ओवर द काउंटर दवा को खरीदने की जो प्रथा देखी जाती है, उस प्रकार की प्रथा को भी रोक लगाने के लिए प्रभावी उपाय करने होंगे। और इसके संदर्भ में हमें भारतीय स्वास्थ्य व्यवस्था में नीति नियमों को बेहतर बनाए जाने और केवल प्रिस्क्रिप्शन के आधार पर ही दवाओं आदि को खरीदे जाने के संदर्भ में नियमों को कठोरता से लागू करना होगा। और इसके लिए बेहद आवश्यक है कि सभी क्षेत्रों से संबंधित जो हितधारक हैं वह साथ मिलकर कार्य करें, जैसे कि रोगियों आदि की जागरूकता, दवा कंपनियों आदि की सतर्कता, सरकार द्वारा नीति नियमों का निर्माण और पर्यावरण विशेषज्ञ आदि द्वारा इसके संदर्भ में नवीन प्रकार की रिपोर्टों के साथ सामने आना, ताकि एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस जैसी वैश्विक समस्या के प्रति हम एकीकृत आधार पर समाधान के आधार पर कार्य कर सकें और इसका वैश्विक स्तर पर एक अंतिम निर्णय निकाला जा सके। अब हम चर्चा कर लेते हैं पेज नंबर सात में दिए गए एक अन्य एडिटोरियल की, जिसका संबंध जीएस पेपर टू में गवर्नेंस से है। मुख्य रूप से यह संदर्भित है सामाजिक कल्याण योजनाओं को यूनिवर्सल या सार्वत्रिक बनाए जाने के प्रश्न से। उल्लेखनीय है कि भारत दुनिया के सबसे बड़े लोक कल्याणकारी राज्य के रूप में विद्यमान है, जिसके तहत न केवल मूल अधिकारों की व्यवस्था के माध्यम से अपितु नीति निदेशक तत्वों के माध्यम से भी भारत को एक लोक कल्याणकारी राज्य के रूप में निर्मित किए जाने पर बल दिया गया है। हालांकि इसके बावजूद यह देखा गया कि विशेष रूप से कोरोना काल में प्रयासों को किए जाने के बावजूद सुभेद्य नागरिकों को सबसे ज्यादा कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, चाहे वह प्रवासन का मामला हो, चाहे वह खाद्य असुरक्षा का मामला हो, चाहे वह हालिया स्वास्थ्य अवसंरचना के चरमराने के विविध प्रकार के उदाहरण हो। और कोरोना महामारी के चलते अनेक विशेषज्ञों ने यह अनुमान लगाया है कि इसके चलते लगभग सात दशमलव पाँच करोड़ लोग गरीबी रेखा के नीचे जा सकते हैं, जो काफ़ी चिंता का विषय है। हाल के समय में जिस प्रकार की कोरोना वायरस की दूसरी लहर देखी जा रही है, उसके चलते तो इसका प्रभाव अब मध्यम वर्ग और उच्च मध्य वर्गों पे भी देखा जा रहा है और आगे इसके और भयावह परिणाम ना हो, इसके लिए हमें अभी से प्रयासों को करना होगा। किए जाने वाले प्रयासों के तहत सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात जो इस एडिटोरियल में कही गई है वो ये कही गई है कि हमें विविध प्रकार की सामाजिक कल्याण योजनाओं और कार्यक्रमों को सार्वत्रिक बनाने पर बल देना होगा, यानी उसको यूनिवर्सलाइज करना होगा। इसके तहत आवश्यकता के आधार पर योजनाओं का लाभ सब तक पहुंचाए जाने पर बल दिया जाना चाहिए। वर्तमान में हमारे देश में 500 से अधिक डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम कार्य करती हैं, जिसके तहत विविध प्रकार की छात्रवृत्ति, विविध प्रकार के सरकारी लाभ आदि बैंक खातों के माध्यम से लोगों को प्रदान किए जाते हैं। हालांकि इस प्रकार की योजनाओं की सबसे बड़ी कमी यह है कि यह केंद्र सरकार द्वारा, राज्य सरकार द्वारा और विविध विभागों द्वारा पृथकता के आधार पर चलाए जाते हैं और इसमें एकीकरण का अभाव देखा जाता है। साथ ही साथ इनका लाभ लिए जाने के संदर्भ में विविध प्रकार के नियम कानूनों को भी लागू किया जाता है, जिसके चलते जनसंख्या का एक बड़ा भाग इनसे बहिष्कृत हो जाता है। यही कारण है कि हमें इस प्रकार के सामाजिक कल्याण कार्यक्रमों को एकीकृत बनाने के लिए कार्य करना होगा। इसके लिए हमारे पास आयरलैंड का भी उदाहरण है, जिसके द्वारा 19वीं शताब्दी में पुअर लॉ सिस्टम का विकास किया गया और इसके माध्यम से गरीबी और अकाल से प्रभावित लोगों को राहत सहायता प्रदान की गई और इसके लिए उसने धन का प्रावधान किया क्षेत्रीय प्रॉपर्टी टैक्स के माध्यम से। 19वीं शताब्दी की यह व्यवस्था वर्तमान में और अधिक विकसित रूप में सामने देखी जा रही है, जिसमें सामाजिक बीमा, सामाजिक सहायता, सार्वत्रिक योजनाओं के साथ अतिरिक्त लाभ और पूरक सहायता भी शामिल हो गई है। भारत को भी इसके संदर्भ में उदाहरण से सीखकर कार्य करने की आवश्यकता है। इसके तहत 2014 का पल्स पोलियो टीकाकरण कार्यक्रम सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण कहा जा सकता है, जिसके तहत आय और वर्ग आदि को ध्यान में रखे बिना ही सबको टीका दिए जाने पर बल दिया गया और भारत इसके तहत मुख्य रूप से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना को एक महत्वपूर्ण मॉडल मानते हुए इसके तहत कार्य कर सकता है। विशेष रूप से कोरोना काल में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत विविध प्रकार के लाभों को विस्तारित करने के लिए इस योजना का प्रयोग किया गया है। इसमें पहले से ही पीडीएस यानी सार्वजनिक वितरण व्यवस्था के तहत खाद्यान्न को बांटने की व्यवस्था, गैस सिलेंडर आदि का प्रावधान और साथ ही साथ मनरेगा के तहत मजदूरी के प्रावधान को भी शामिल किया गया है। इसी के तहत विशेषज्ञों का कहना है कि इसी योजना को मॉडल बनाते हुए ही हमें आगे बढ़ने की आवश्यकता है और हमें एक स्थायित्व के आधार पर इसमें बीमा और पेंशन जैसी सुविधाएँ जो वर्तमान में केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा पृथकता के आधार पर चलाई जा रही हैं, उन सारी योजनाओं को इसी में समामिलन करते हुए आगे बढ़े जाने की आवश्यकता है। साथ ही साथ हमें पहले की योजनाओं में विद्यमान कमियों को दूर करने के लिए भी प्रयास करने होंगे, जैसे कि हम कमियों को दूर करने के लिए आंकड़ों के दोहराव और एक्सक्लूजन इंक्लूजन की गलतियाँ, बहिष्करण और समावेशन की गलतियों को दूर करने के लिए लाभार्थियों के डेटा को आधार से जोड़कर इस प्रकार की कमियों को दूर कर सकते हैं। साथ ही साथ हमें विविध प्रकार के कार्यक्रमों, स्कीमों को आवश्यकता यानी नीड बेस बनाने की आवश्यकता है, ताकि किसी भी समय किसी को आवश्यकता होने पर उस योजना विशेष का उस व्यक्ति विशेष को लाभ दिया जा सके और उसमें परिस्थिति के आधार पर लाभ दिए जाने की व्यवस्था हो। इसके लिए यह बेहद आवश्यक है कि केंद्र और राज्य की योजनाओं को एक ही प्लेटफॉर्म पर निर्मित करके कार्य को आगे बढ़ाया जाए और साथ ही साथ लागू की गई योजनाओं पर आने वाली लागत को भी ध्यान में रखते हुए कार्य किया जाना चाहिए, ताकि मातृ योजना को लागू किए जाने के संदर्भ में ही हमें समस्याओं का सामना ना करना पड़े। और इसके लिए यह बेहद आवश्यक है कि न केवल हम विविध प्रकार के डाटा को डिजिटल आधार पर विकसित करें, हम किसी भी प्रकार के निर्णय को लेकर उसे डाटा आधारित बनाएँ, साथ ही साथ सभी प्रकार के सरकारी विभागों को साथ लेकर एकीकृत आधार पर कार्य करें, तभी हम भारत को एक लोक कल्याणकारी राज्य बना पाने के लिए बेहतर ढंग से कार्य कर सकेंगे। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर सात में दिए गए एक अन्य एडिटोरियल की, जिसका संबंध जीएस पेपर टू में स्वास्थ्य से है। मुख्य रूप से यह संदर्भित है स्वास्थ्य मंत्रालय की कोरोना गाइडलाइंस में सुधार के प्रश्न से। उल्लेखनीय है कि पिछले साल अप्रैल में कोविड 19 बीमारी से निपटने के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा कोरोना प्रबंधन गाइडलाइंस को जारी किया गया था। हालाँकि वर्तमान में अनेक विशेषज्ञों का कहना है कि इन्हें संशोधित किया जाना चाहिए, जैसे कि इसमें समयबद्ध आधार पर कोविड 19 के उपचार से संबंधित दवाओं आदि को शामिल करने की आवश्यकता है। जैसे कि पिछले साल इसमें हाइड्रोक्लोरोक्वीन को शामिल किया गया था। हालाँकि वर्तमान में इसकी अधिक प्रासंगिकता नहीं रह गई है, अतः उसे हटा दिया जाना चाहिए। इसके अलावा वर्तमान में यह देखा जा रहा है कि रेमडेसिविर दवा काफ़ी चलन में है, हालाँकि डब्ल्यू एच ओ आदि द्वारा इसे अनुशंसित नहीं किया गया है। यही कारण है कि विशेषज्ञों का कहना है कि यदि हमें राष्ट्रीय स्तर पर किसी भी प्रकार की दवा आदि को प्रचलित करना है तो इसके संदर्भ में हमें पर्याप्त वैज्ञानिक सूचना के आधार पर कार्य करना चाहिए और उसके बाद ही हमें उसे अनुसूचित किए जाने के संदर्भ में तटस्थता के आधार पर कार्य करना होगा। साथ ही साथ केंद्र और राज्य दोनों को ही यह सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि उसकी समयबद्ध आधार पर पर्याप्त डिलीवरी की जा सके, उसकी स्टॉक को बनाए रखने के लिए कार्य किया जा सके और जनता में उसको लेकर किसी भी प्रकार की आशंकाएं ना फैले ताकि उसकी कालाबाजारी को भी रोका जा सके। यही कारण है कि यदि हमें बीमारियों से संबंधित गाइडलाइंस का विकास करना है तो इसके संदर्भ में जो हम दवाओं का प्रयोग करें उसमें भी हम अंतर्राष्ट्रीय मानकों को ध्यान में रखें। साथ ही साथ समयबद्ध आधार पर देश में कोरोना से निपटने के संदर्भ में ऑक्सीजन की डिलीवरी को सुनिश्चित किया जा सके, विविध दवाओं की सुनिश्चित आपूर्ति किया जा सके, इसके लिए हमें समग्रता से प्रयास करने होंगे। और यदि हम गाइडलाइंस आदि के माध्यम से इस प्रकार के सरकारी प्रयासों को बेहतर ढंग से विकसित कर पाने की स्थिति में होंगे तो न केवल हम इसके माध्यम से आउट ऑफ पॉकेट खर्चे को कम करने के संदर्भ में बेहतर ढंग से प्रयास कर सकते हैं, साथ ही साथ स्वास्थ्य जनित गरीबी को भी दूर करने के लिए बेहतर कार्य कर पाना संभव होगा। अब हम चर्चा कर लेते हैं पेज नंबर 6 में दिए गए एक अन्य एडिटोरियल की, जिसका संबंध जीएस पेपर 2 में पॉलिटी से है। मुख्य रूप से यह संदर्भित है निर्वाचन आयोग द्वारा जारी किए गई नई गाइडलाइन से, जिसे जारी किया गया है मद्रास हाई कोर्ट के सोमवार के निर्णय के पश्चात, जिसके तहत मतदान स्थल पर लोगों की भीड़-भाड़ को कम करने के लिए कार्य किया गया है। उल्लेखनीय है कि हम अप्रैल माह में 4 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में चुनावों को देख रहे हैं। हालाँकि यह भी देखा जा रहा है कि उनमें कोरोना की गाइडलाइंस का गंभीर रूप से उल्लंघन देखा गया है। यही कारण है कि इसको लेकर निर्वाचन आयोग की व्यापक आलोचना भी हो रही है। यही कारण है कि मामला हाईकोर्ट भी पहुँचा और मद्रास हाईकोर्ट द्वारा इसको लेकर निर्वाचन आयोग की आलोचना भी की गई। यही कारण है कि अब निर्वाचन आयोग द्वारा गाइडलाइंस जारी की गई हैं। इसके तहत 2 मई को चुनाव परिणाम के दिन जीतने वाले उम्मीदवार के साथ जाने वाले लोगों की संख्या को कम करके 2 तक सीमित कर दिया गया है और इसके तहत विजय जुलूस आदि को निकालने पर भी रोक लगा दी गई है। साथ ही साथ मतदान केंद्र में राजनीतिक दलों आदि से संबंधित एजेंटों के प्रवेश के संदर्भ में कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट को लाने को भी महत्वपूर्ण बनाया गया है और इन सभी गाइडलाइंस के माध्यम से कोशिश ये की जा रही है कि हम कोरोना के प्रसार को रोकने के संदर्भ में सार्थकता से प्रयास कर सकें। हालांकि इसके संदर्भ में हमें कुछ और भी कार्यों को किए जाने की आवश्यकता है। वर्तमान में यह सलाह दी जा रही है कि हमें एक राज्य में विभिन्न चरणों में होने वाले चुनावों पर पुनः विचार किए जाने की आवश्यकता है, क्योंकि इससे न केवल समय को बचाया जा सकता है, साथ ही साथ इसमें होने वाले खर्चे को भी कम किया जा सकता है। इसके साथ ही हमें चुनाव की जिम्मेदारी के संदर्भ में यह भी समझना होगा कि भारतीय लोकतांत्रिक प्रक्रिया में चुनाव को करवाने की जिम्मेदारी केवल निर्वाचन आयोग की ही नहीं होती है, अपितु यह जिम्मेदारी राजनीतिक दलों, उम्मीदवारों और मतदाताओं की भी है। और विशेष रूप से कोरोना काल में यदि कोरोना गाइडलाइंस आदि का उल्लंघन देखा जाता है तो इसकी जिम्मेदारी केवल निर्वाचन आयोग पर ही नहीं डालनी चाहिए, अपितु इसके तहत राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों को भी उत्तरदायी बनाने की व्यवस्था पर हमें सार्थकता से कार्य करना होगा, तभी इस प्रकार की जो नकारात्मक घटनाएं देखी जाती हैं उस पे हम प्रभावी रूप से रोक लगा पाने में सक्षम होंगे। अब हम बात कर लेते हैं आज के मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्नों की। पहला प्रश्न है एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस यानी AMR क्या है? विभिन्न क्षेत्रों में इसके प्रसार को समझाते हुए इससे निपटने के कुछ उपायों की भी चर्चा करें। 15 अंक 250 शब्द। दूसरा प्रश्न है वर्तमान कोविड 19 महामारी की पृष्ठभूमि में सामाजिक कल्याण योजनाओं को सार्वत्रिक बनाने की महती आवश्यकता है, चर्चा करें। 10 अंक 150 शब्द। यदि हम पहले उत्तर की संरचना के बारे में बात करें तो इसकी भूमिका के तहत आप एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस यानी AMR का सामान्य परिचय देंगे और फिर इसके मुख्य भाग के रूप में यह एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस कैसे फैलता है इसके कुछ उदाहरण और तथ्य प्रस्तुत करेंगे और साथ ही साथ विश्व स्तर पर इसके बढ़ते खतरों को भी आंकड़ों के साथ प्रस्तुत करेंगे। फिर उसके बाद आप इससे निपटने के विविध उपायों की चर्चा करेंगे और निष्कर्ष में आप एक उपयुक्त सकारात्मक निष्कर्ष प्रस्तुत करेंगे। यदि हम बात करें दूसरे उत्तर की संरचना के बारे में तो इसकी भूमिका में आप कोविड 19 महामारी से जनित संकट का सामान्य परिचय देंगे और फिर आप इससे जनित संकट के संदर्भ में कुछ महत्वपूर्ण आंकड़े भी प्रस्तुत करेंगे। जैसे कि आप बता सकते हैं किस प्रकार से इसके तहत विविध प्रकार के प्रवासन देखे जा रहे हैं, विविध प्रकार की गरीबी का प्रसार आदि देखा जा रहा है। और इससे निपटने के संदर्भ में फिर आप सामाजिक कल्याण योजनाओं को सार्वत्रिक यानी यूनिवर्सल बनाने के महत्व को स्पष्ट करेंगे और इसके संदर्भ में कुछ अंतर्राष्ट्रीय उदाहरण जैसे कि आयरलैंड आदि का उदाहरण भी देंगे। फिर उसके बाद आप भारत में इसके तहत किए जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण प्रयासों की चर्चा कर सकते हैं, जिसके तहत आप पल्स पोलियो अभियान की चर्चा कर सकते हैं। आप आप प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना को भी सार्वत्रिक बनाए जाने के संदर्भ में दिए जाने वाले सुझाव को भी बता सकते हैं। और फिर उसके बाद आप एक उपयुक्त सकारात्मक निष्कर्ष प्रदान करेंगे और इस प्रकार से अपने उत्तर को पूर्ण करेंगे। BYJU'S IAS Hindi के आज के इस अंक के माध्यम से हमने अधिक से अधिक संकल्पनाओं की आपके साथ चर्चा करने का प्रयास किया। यदि आपको हमारे द्वारा प्रारंभ की गई पहले पसंद आ रही हैं तो अधिक से अधिक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आज के अंक में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।